अभी तो पंद्रह दिन भी नहीं बीते थे, आखिरकार Nepal के अंदर एक बड़ा हादसा हो गया है और इस हादसे को लेकर चीन का कनेक्शन बताया जा रहा है। जानेंगे क्या है मामला, क्या हुआ है पड़ोस में। तो वहीं दूसरी तरफ भारत जापान की एयरफोर्स की एक्सरसाइज हो रही थी, यानी कि युद्धाभ्यास हो रहा था, लेकिन इस युद्धाभ्यास में जापान के एफ टू का आखिर मजाक क्यों बनाया जा रहा है, जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं आप, ये है हमारा पड़ोसी देश Nepal, और Nepal का इस जगह पे है एक Pokhara airport. Pokhara airport पंद्रह दिन पहले बहुत ज्यादा चर्चा में आया था और एक बार फिर आज बहुत ज्यादा चर्चा में आया है। दरअसल हुआ क्या है, इस Pokhara air port में एक विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। बहत्तर यात्री इसमें सवार थे और सारे के सारे शिकार बन गए हैं। ये इतना बड़ा दुर्घटना है कि माना जा रहा है कि 30 साल के Nepal के इतिहास में इतना बड़ा दुर्घटना नहीं हुआ था। पोखरा हवाई अड्डे पर उतरते समय ये हादसा हुआ है। अब इस हादसे के बाद कई तरह के प्रश्न उठने लगे हैं, क्योंकि एयरलाइन का ये दावा है कि विमान का इंजन सही ढंग से काम कर रहा था और मौसम भी साफ था। ऐसे में सवाल उठता है कि जब ये सब कुछ ठीक था तो फिर हादसे की वजह क्या थी? क्या इस हादसे की वजह पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा था? अब ये हवाई अड्डा बहुत ज्यादा चर्चा में क्यों आ रहा है, तो आपको बता दें, पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन एक जनवरी को नेपाली प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने किया था और इसे जल्दबाजी में किया गया था, ऐसा अब कहा जा रहा है। लोगों का सवाल है कि इसका उद्घाटन क्या बिना काम पूरा हुए किया गया था? वैसे जैसे ही इस Pokhara air port का इन्होंने उद्घाटन किया था, वैसे ही बहुत तरह के सवाल हो गए थे, क्योंकि 2022 में चीनी विदेश मंत्री वांग यी ने इस पोखरा हवाई अड्डे को नेपाली प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा को सौंपा था, लेकिन इसका उद्घाटन फिर भी नहीं किया गया था। शायद शेर बहादुर देउबा इसके काम को लेकर संतुष्ट नहीं थे, पर उसके बाद प्रचंड ने जैसे ही प्रधानमंत्री बनने का दावा किया, उनके बनते ही सातवें दिन ही एयरपोर्ट का उद्घाटन हो गया और उद्घाटन के पंद्रह दिनों के अंदर ये दुर्घटना हो गई। एक एयरपोर्ट के पास बहुत सारी चीजें होती है, इसलिए इस पे प्रश्न उठ रहे हैं कि क्या इसका निर्माण पूरी तरीके से हुआ था, क्या पायलट को जो सहायता चाहिए थी वो एयरपोर्ट से मिल रही थी, या फिर ये आधे अधूरे में ही उद्घाटन कर दिया गया और जिसका नतीजा ये हुआ कि हमारा विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। और आपको बता दें, जब इसका उद्घाटन किया गया ना, तब एक चीज और हुई थी। अचानक से चीन ने कह दिया था कि ये हमारे बीआरआई प्रोजेक्ट का हिस्सा है, जबकि Nepal की तरफ से ये कहा गया था कि आपने तो कभी हमें कहा नहीं कि ये बीआरआई का हिस्सा है, फिर आप अचानक से इसे बीआरआई का हिस्सा कैसे बता सकते हो। ये एयरपोर्ट उद्घाटन से पहले और उद्घाटन के बाद भी विवादों में ही रहा। चीन की पॉलिसी रही है दूसरे देशों को बर्बाद करना। कई बड़े प्रोजेक्ट्स के नाम पर दूसरे देशों को गुलाम बनाने वाले चीन की नज़र जिन जिन चीज़ों पर पड़ी है वो बर्बाद होते चले गए हैं। पहले श्रीलंका को आर्थिक रूप से बर्बाद करने के बाद चीन पाकिस्तान और Nepal को नुकसान पहुंचा रहा है। Nepal में हुए प्लेन क्रैश का जो चीनी कनेक्शन निकलकर सामने आ रहा है वो अब कई प्रश्न खड़ा कर रहा है। वैसे आपको बता दें, Nepal की राजधानी काठमांडू से उड़ान भरने वाले बहत्तर सीटर पैसेंजर विमान, जिसमें अड़सठ यात्री और चार क्रू मेंबर थे, सारे इसमें मारे गए हैं और हादसे में पांच भारतीय यात्रियों की भी जान गई है। अब यहाँ पर चीन और Nepal की इस दोस्ती की चर्चा बहुत ज्यादा होने लगी है। खैर, जहां एक तरफ Nepal के अंदर ये सब कुछ हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ भारत और जापान के बीच सहयोग बढ़ रहा है और इस सहयोग के साथ-साथ युद्धाभ्यास भी शुरू हो गया है। भारत और जापान ने जो कभी द्विपक्षीय युद्धाभ्यास नहीं किया था, उस युद्धाभ्यास को इस बार अंजाम दिया गया है और ये चीन के लिए सबसे बड़ी खबर थी। चीन के लिए ये खबर बहुत महत्वपूर्ण इसलिए थी कि युद्धाभ्यास कर रहा है भारत और जापान, ये महत्वपूर्ण नहीं था, बल्कि महत्वपूर्ण ये था कि इस युद्धाभ्यास में कौन-कौन से फाइटर जेट इस्तेमाल हो रहे हैं और भारत इसमें सुखोई विमानों को ला रहा था। भारत के सुखोई विमानों का लाना ये चीन के लिए टेंशन की वजह बनी हुई थी। कारण कारण ये है कि चीन के पास या तो सुखोई विमान है या रूसी विमानों की कॉपी है, रिवर्स इंजीनियरिंग करके बनाई गई कॉपी है। चीन ऐसे ही बेस पर काम कर रहा है। अब अगर जापान को इसका अंदाजा लग जाता है तो चीन के लिए तो ये मुसीबत है ही। दूसरा, जापान को अभी तक अकेला समझ रहा था चीन, लेकिन भारत और जापान के बीच जिस तरीके से आपस में सहयोग बढ़ता जा रहा है उसे देखकर अब China को टेंशन भी हो रही है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं भारत और जापान के बीच इन दिनों बहुत तरह के सहयोग आगे बढ़ रहे हैं और भारत के मंत्री और जापान के मंत्री लगातार एक दूसरे से मिल रहे हैं, चाहे वो विदेश मंत्री हो, उद्योग मंत्री हो, सड़क परिवहन मंत्री हो या फिर टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर ही क्यों ना हो। भारत और जापान के बीच ये बढ़ती हुई रणनीति और बढ़ती हुई दोस्ती साफ-साफ टेंशन है China के लिए। अब भारत और जापान ने जैसे ही अपना एक्सरसाइज शुरू किया, वीर गार्जन। और इसके तहत भारत के विमान, जिनमें ट्रांसपोर्ट विमान, रिफ्यूलर और सुखोई विमान थे, ये पहुंचे जापान। जापान में इनका स्वागत भी बहुत अच्छे तरीके से किया गया। पर इन सब के बीच में ये जो तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर बहुत ज़्यादा चर्चा में आई। अब चर्चा में आने की वजह भी जानेंगे। दरअसल सुखोई के बीच में जो ये आपको दिख रहा है, ये F2 है। F2 जापान का विमान है, जिसे स्पेशल तरीके से खास तौर पर अमेरिका ने चौरानवे यूनिट्स बनाया और इसे सिर्फ जापान को ही दिया। हालांकि जिस जमाने में F2 दिया गया, आज के डेट में वो F2 किसी खास लड़ाई के लिए तो तैयार नहीं माना जाता है। पर हाँ, अब F2 को जापान रिप्लेस करना चाहता है। जापान, यूके और इटली नेक्स्ट जनरेशन के फाइटर जेट बनाना चाहते हैं ताकि F2 को रिप्लेस किया जा सके और रिप्लेस करके नए फाइटर जेट को लाया जा सके। अब इस तस्वीर को लेकर चाइनीज मीडिया मजाक बना रही है कि देखो, सुखोई विमानों के सामने F2 एक छोटा बच्चा लग रहा है। वैसे सुखोई विमानों के बारे में चाइनीज मीडिया ने कोई मजाक नहीं बनाया, पर जापान के F2 को लेकर जरूर मजाक बनाया। सुखोई विमानों का मजाक इसलिए भी नहीं बनाया क्योंकि ये रूस के विमान हैं। वैसे जापान ने शुरुआत की है, ये मजाक China को बहुत भारी पड़ेगा। इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।